पीएन संधि डायोड अग्र अभिनति अवस्था में कब कहा जाता है और ये किस प्रकार से अग्र अभिनत या forward bias स्थिति में काम करता है। तो जैसा कि हम जानते हैं, हमने पिछले वीडियो में पीएन संधि डायोड पढ़ा है, तो इसी को हम आगे बढ़ाते हुए यहाँ ये बताना चाहेंगे कि जब पीएन संधि डायोड में पी प्रकार के अर्धचालक को किसी बाह्य बैटरी के धन सिरे से और एन प्रकार के अर्धचालक को किसी बाह्य बैटरी के या उसी बाह्य बैटरी के हम शब्द यूज़ करेंगे तो उसी बाह्य बैटरी के ऋण सिरे से जब जोड़ दिया जाता है तो हम कहते हैं कि यह स्थिति अग्र अभिनत अवस्था या forward bias कहलाती है। हमें पता है कि जो पीएन संधि डायोड होता है तो उसका जब हम बाह्य परिपथ से संबंध करते हैं तो उसके पी सिरे की तरफ हम एनोड बोलते हैं और एन सिरे की तरफ हम कैथोड बोलते हैं। तो एनोड का संबंध बैटरी के बाह्य बैटरी जो हम अलग से बैटरी लगा रहे हैं उसके धन सिरे से, और कैथोड का संबंध हम जो है उसी बैटरी के ऋण सिरे से कर देते हैं। तो हम कहते हैं यह व्यवस्था क्या है, अग्र अभिनत व्यवस्था या forward bias व्यवस्था है। मतलब ये जो डायोड अब पीएन संधि डायोड है ये अग्र अभिनति में या forward bias में कहलाएगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि हमने पी प्रकार के अर्धचालक का जो संबंध है पीएन संधि डायोड के, उसका जो बैटरी है, जो बाहरी बैटरी हमने यहाँ लगाई है उसके धन सिरे से किया हुआ है, और एन प्रकार के अर्धचालक का संबंध जो है पीएन संधि डायोड का जो एन प्रकार का अर्धचालक है उसका संबंध हमने बैटरी के ऋण सिरे से किया हुआ है, या बैटरी के हम कहें कि ऋणात्मक सिरे से किया हुआ है। तो हम कहते हैं डायोड क्या है, अग्र अभिनत अवस्था में है। हमें पता है कि जो पीएन संधि होती है या पीएन संधि डायोड जो होता है उसके अंदर आपको पता है कि ये पीएन संधि है और ये पीएन संधि डायोड की ये वाली क्या है, अवक्षय परत या डिप्लीशन लेयर है। अब हमें ये भी पता है कि इस अवक्षय परत की जो मोटाई है वो ten to the power minus six metre की है, और अगर हम कहें कि इसकी प्रा, इसका प्राचीर विभव या रोधिका विभव कितना है तो हम सिलिकॉन के लिए बोलते हैं कि इसका रोधिका विभव 0.7 वोल्ट है। तो हमें क्या करना है कि जो बाह्य बैटरी हम यहाँ यूज़ करेंगे, जब हमें उसका जो विभव रखना है वो विभव इस रोधिका विभव से अधिक रखना है। तो उससे क्या होगा कि फिर हमें ये डायोड से अच्छी तरह से हम अग्र अभिनत अवस्था में डायोड करंट प्राप्त कर सकेंगे। मतलब जैसे यहाँ पर अगर रोधिका विभव, जैसे हमने कहा कि जर्मेनियम के लिए 0.7 वोल्ट है, तो बैटरी के द्वारा जो आरोपित वोल्टता होगी वो 0.7 वोल्ट से अधिक रखना है।
तो अब इससे क्या होगा, इसको हमें देखना है। हमें एक ये भी बात पता है कि ये जो अभी अगर मान लीजिए आप इसको बैटरी से नहीं जोड़ते हैं तो इसका जो विद्युत क्षेत्र है वो जो यहाँ पी एन संधि डायोड दिखाई दे रहा है, अगर इसको आप बैटरी से नहीं जोड़ते तो इसका विद्युत क्षेत्र एन से पी की ओर होता है, ठीक है, इस तरीके से विद्युत क्षेत्र होता है। और हम बाहर से जो बैटरी लगा रहे हैं उसका विद्युत क्षेत्र है पी से एन की ओर, है ना, क्योंकि यहाँ धन है तो देखिए पी से एन की ओर उसका विद्युत क्षेत्र होगा। तो ये जो बाह्य बैटरी का जो विद्युत क्षेत्र है वो यहाँ जो डायोड का विद्युत क्षेत्र है उससे अधिक उसका मान होना चाहिए या होगा, तभी हम कहेंगे कि जो आरोपित वोल्टता है वो रोधिका विभव से अधिक हो रही है। तो जब बैटरी द्वारा आरोपित वोल्टता, मतलब ये जो वोल्टता है ये इसके रोधिका विभव से जब अधिक होगी तो अब क्या होगा, देखिए इसका अपना एक रुकावट है जिसको हम रोधिका विभव अगर सरल शब्दों में समझें तो ये एक रुकावट है, जिस रुकावट के कारण ये जो, आ, जो डायोड में जो ये बहुसंख्यक आवेश वाहक हैं, जैसे इधर पी में कौन होते हैं, होल्स होते हैं, ये होल्स बहुसंख्यक आवेश हैं, और एन में कौन है, इलेक्ट्रॉन्स बहुसंख्यक आवेश वाहक है। तो ये, ये क्या करते हैं, इस ये जो आपका जो यहाँ पर ये अवक्षय परत है इसको पार नहीं कर पाते, क्योंकि यहाँ पर ये बैरियर पोटेंशियल या रोधिका विभव आ जाता है। तो अगर वो इसको पार करना चाहते हैं तो इस रोधिका विभव को तोड़, मतलब आपको ये बैरियर को तोड़ना पड़ेगा। बैरियर को तोड़ने का मतलब ये है कि ये जो अवक्षय परत है इसका जो रोधिका विभव है उससे ज़्यादा का रोधिका विभव, उससे ज-, उस रोधिका विभव से ज़्यादा की जो है वोल्टता हमको आरोपित कर देना पड़ेगी, ताकि हम इस डायोड से जो है वो, अ, डायोड करंट एक दिशा में ले सकें, अर्थात हम ले सकें P से N की दिशा में। तो चलिए अब ये कैसे होगा इसको हम देखते हैं। तो अभी तक जो हमने बात की वो ये है कि जब किसी बाह्य बैटरी के धन सिरे को पी एन संधि डायोड के पी सिरे से और उसी बैटरी के ऋण सिरे को पी एन संधि डायोड के एन सिरे से अगर हम जोड़ देते हैं तो डायोड अग्र अभिनत, अग्र अभिनति में होगा। और इस समय जो बैटरी द्वारा आरोपित वोल्टता होगी, ये बैटरी द्वारा जो आरोपित वोल्टता होगी वो पी एन संधि डायोड के रोधिका विभव का क्या करेगी, विरोध करेगी। तो जब बैटरी द्वारा आरोपित वोल्टता हम कह रहे हैं पी एन संधि डायोड के रोधिका विभव से अधिक होती है तो इस स्थिति में क्या होता है, देखिए अब यहां देखिएगा आप, ये बैटरी के जो बैटरी का जो ऋण सिरा है, है ना, अब देखिए यहां पर एन में बहुसंख्यक आवेश वाहक कौन है, इलेक्ट्रॉन्स है। ये देखिए मैंने काले वाले गोले में ये इलेक्ट्रॉन्स को बता रखा है। तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये बैटरी के क्या होंगे, देखिए यहाँ बैटरी के ऋण सिरे से इसका संबंध कर दिया, तो ये, ये जो इलेक्ट्रॉन है ये बैटरी के ऋण सिरे से क्या होंगे, प्रतिकर्षित होंगे।
है ना। तो ये जो बैटरी के ऋण सिरे से जो प्रतिकर्षित होंगे वो कौन प्रतिकर्षित होंगे? एन क्षेत्र के बहुसंख्यक आवेशवाहक, और वो कौन है? इलेक्ट्रॉन है, ठीक है ना। ये ऋण है ना, तो ये ऋण को प्रतिकर्षित करेगा, तो इलेक्ट्रॉन जो है इससे प्रतिकर्षित होंगे, अर्थात इलेक्ट्रॉन को एक पुश मिलेगा, है ना। ये जो मुक्त इलेक्ट्रॉन है इनको क्या मिलेगा? एक पुश मिलेगा। किधर मिलेगा पुश? संधि की तरफ धक्का लगेगा इनको, है ना। देखिए ये ऋण सिरे से प्रतिकर्षित हुए, तो जाहिर है ये ये जो काले वाले आपको दिखाई दे रहे हैं, मैंने यहाँ बनाए, इन इलेक्ट्रॉनों को संधि की तरफ क्या लगेगा? एक धक्का लगेगा। अच्छा, दूसरी बात यह कि बैटरी के ऋण सिरे से लगातार जो है इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह यहाँ होता रहेगा, तो ये इस ये इलेक्ट्रॉन्स इन इलेक्ट्रॉन्स को लगातार क्या करेंगे? संधि की ओर पुश करेंगे। तो अब ये बात तो हमें समझ में आ गई। और ये इलेक्ट्रॉनों का जो प्रवाह होगा उसको हम कहेंगे इलेक्ट्रॉन करंट, ठीक है। अब जैसे ही क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन संधि को पार करेंगे, ठीक है। अब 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 आप कहेंगे संधि को पार करने के लिए इनको ऊर्जा कहाँ से मिलेगी? अरे भाई अग्र अभिनत अवस्था है ना, तो जो हमारा बाह्य वोल्टेज है वो मुक्त इलेक्ट्रॉनों को क्या देगा? ऊर्जा देगा, ठीक है। तो जिससे वो क्या करेंगे, इस प्राचीर विभव को ओवरकम कर सकेंगे, मतलब इस प्राचीर विभव को से आ, को आप कहें यूँ सरल शब्दों में कहें तो अवक्षय परत को तोड़ पाएंगे, ओके, और मतलब प्राचीर विभव को ओवरकम कर सकेंगे। तो ये जब ये ऊर्जा बहुत पर्याप्त हो जाएगी, तो मतलब प्राचीर विभव की ऊर्जा से भी ज़्यादा हो जाएगी, तो ये अवक्षय परत को क्या करेंगे, पार कर जाएंगे। तो अब जैसे हमने क्या कहा कि जैसे ही इलेक्ट्रॉन संधि को पार करेंगे तो ये तुरंत ही एन क्षेत्र में यहाँ कौन है, बहुसंख्यक आवेशवाहक, देखिए होल्स हैं, देखिए मैंने ये, ये काले में इस तरीके से होल्स बना रखे हैं। तो ये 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 जो हमने जैसे कहा ना कि ये जो इलेक्ट्रॉन है ये जैसे ही संधि को पार करेंगे तो ये तुरंत ही एन क्षेत्र के जो बहुसंख्यक आवेशवाहक ये होल्स हैं, इन होल्स के साथ क्या होंगे, कंबाइन होते जाएंगे। तो ये ये इलेक्ट्रॉन इस होल के साथ कंबाइन होगा, ठीक है। तो अब ये एक्चुअली क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन्स होल्स के साथ कंबाइन होते जाते हैं और ये क्या इलेक्ट्रॉन्स आगे बढ़ते जाएंगे। अब जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन्स आगे बढ़ते जाएंगे अपने पीछे होल्स को छोड़ते चले जाएंगे। तो अब अगर ये ये वाले जो ये अब यहाँ जो इलेक्ट्रॉन आया है पी क्षेत्र में, तो ये जब संयोजकता इलेक्ट्रॉन आगे बढ़ेगा, ठीक है, मतलब किधर बढ़ेगा, पी क्षेत्र में बढ़ेगा, लेफ्ट साइड की तरफ। तो जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन, ये जो संयोजकता इलेक्ट्रॉन है ये पी क्षेत्र में लेफ्ट साइड की ओर आगे बढ़ते जाएंगे, तो वैसे वैसे ये अपने पीछे की तरफ होल्स को छोड़ते जाएंगे, अर्थात ये होल्स जो है वो संधि की तरफ क्या होंगे, आगे जाते जाएंगे। और हमें ये भी पता है कि होल्स का मूवमेंट संधि की तरफ क्यों हो रहा है, क्योंकि वहाँ भी तो वही हो रहा है ना कि ये बैटरी के धन सिरे से प्रतिकर्षित हो रहे हैं, ओके। तो इनको यहाँ धन सिरे से एनर्जी मिल रही है, तो ये किधर बढ़ेंगे, ये किधर बढ़ेंगे, ये भी संधि की ओर लगातार बढ़ते चले जाएंगे। तो ये जो होल्स का प्रवाह है इसको हम कहेंगे होल करंट। तो हमने यह समझ लिया कि ये इलेक्ट्रॉन करंट और ये होल करंट, मतलब कुल मिलाकर हमें ये पता है कि जो डायोड होता है उसमें, या जिसको हम कहते हैं अर्धचालक जो होता है, उसके अंदर जो विद्युत का प्रवाह होता है वो होल्स और इलेक्ट्रॉन्स दोनों के कारण होता है, ये हमें पता है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
तो हमने अभी जो बात की कि ये जो संयोजकता इलेक्ट्रॉन है, ये लेफ्ट साइड से क्या करेंगे, ये पी क्षेत्र को क्या करेंगे, छोड़ेंगे और बैटरी के यहाँ धन सिरे में क्या करेंगे, प्रवेश करते जाएंगे। तो अभी हमने जो बात की वो ये, हमने कहा कि ये इलेक्ट्रॉन इधर से इधर आए, ये यहाँ से यहाँ होते हुए ये अब क्या हुआ, हमने कहा कि ये इलेक्ट्रॉन लेफ्ट साइड से अब पी क्षेत्र को छोड़ते हुए क्या करेंगे, बैटरी के धन सिरे में प्रवेश करते जाते हैं और अपने पीछे पी क्षेत्र में होल छोड़ते जाएंगे, जो किधर मूव करेंगे, लगातार संधि की तरफ मूव करेंगे। और हमने अभी शुरुआत में ये बात कह दी थी कि बैटरी के ऋण सिरे से जुड़े होने के कारण एन क्षेत्र में लगातार जो है वो इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह संधि की ओर क्या होता है, बना रहता है। तो इस तरीके से आप देखें तो ये आपका सर्किट क्या हो रहा है, पूरा हो रहा है और यहाँ पर होल और इलेक्ट्रॉन लगातार क्या हो रहे हैं, मिलते जाते हैं। तो फिर इस स्थिति में डायोड में से जो है मिली एम्पियर रेंज की जो है फॉरवर्ड करंट या अग्रदिशिक धारा बहने लगती है। तो ये है हमारा, आ, हमने समझा इसको कि ये पीएन संधि डायोड अग्र अभिनत अवस्था या forward bias में कैसे काम करता है। अब, अब यहाँ सवाल उठ सकता है कि आपने यहाँ ये इस तरीके से ये जो आयंस बनाए हुए हैं तो वास्तव में अवक्षय परत के अंदर होता क्या है। तो इसको भी ज़रा सा समझ लीजिए कि जैसे ही क्या होता है कि अधिक से अधिक इलेक्ट्रॉन जो है ये इस तरफ से और अधिक से अधिक होल्स जो है वो इस तरफ से अवक्षय परत में फ्लो होते हैं। तो अब क्या होगा कि इन धनात्मक और ऋणात्मक आयनों की संख्या क्या होगी, घटती है। भाई अवक्षय परत कैसे बनी थी, यहाँ दिखाई दे रहा होगा आपको कि इसमें कुछ धनायन है, धनात्मक आयन है और कुछ ऋणात्मक आयन है, इनकी दो परतें हैं, ठीक है, ये दिख रही है आपको। अब इन होल्स और इन होल्स और इन इलेक्ट्रॉनों के है ना अवक्षय परत की तरफ फ्लो होने से क्या होगा या अवक्षय परत में फ्लो होने से क्या होगा कि इन धनायनों और ऋणायनों की संख्या में लगातार कमी होती जाएगी और ये अवक्षय परत क्या होगी, संकरी होती चली जाएगी, ठीक है। तो ये आपको इस तरीके से इसे ये जानना चाहिए कि अवक्षय परत के अंदर वास्तव में क्या होता है। धन्यवाद।